Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, जैसा कि आप लोग को पता होगा कि IGNOU ने जून दो इक्कीस टर्म एग्जाम को 3 अगस्त से सिर्फ फाइनल ईयर के स्टूडेंट के लिए कंडक्ट करवाने का फैसला किया है। हालांकि मोड के बारे में कंफर्मली अभी नहीं बताया गया। 3 जुलाई को जब ये नोटिस रिलीज किया गया उसके बाद से बहुत से रीजनल सेंटर के डायरेक्टर या रीजनल सेंटर के ऑफिशियल फेसबुक लाइव पे और डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे लाइव आए थे, जहां पे स्टूडेंट ने उनसे यही क्वेश्चन किया कि एग्जाम का मोड क्या होगा। उन्होंने मिक्स रिस्पॉन्स दिया। कुछ रीजनल सेंटर के डायरेक्टर ने कंफर्मली बोला कि हाँ ऑफलाइन ही एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे, और कुछ रीजनल सेंटर के ऑफिशियल ने बोला कि अभी हम कंफर्म नहीं बोल सकते, हेडक्वार्टर इसके ऊपर फैसला लेगी और जो भी फैसला लिया जाएगा आप लोग को बताया जाएगा। तो इसमें कंफर्मली नहीं बताया गया। नाउ ये वीडियो बनाने का मकसद आप सभी स्टूडेंट को एक बार फिर से और एक लास्ट टाइम एकजुट करना है। उसका एक बहुत गंभीर वजह है। क्या है वो रीजन? 6 जुलाई को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एक रिसर्च रिपोर्ट पेश किया गया है, जिसमें कोरोना वायरस के Third Wave के बारे में बताया गया है कि Third Wave अगस्त के मिड वीक से आ सकता है और उसका जो पीक होगा वो सितंबर में आएगा। ये रिपोर्ट के बारे में ऑलमोस्ट जितने भी लीडिंग न्यूज़पेपर है सभी में छपा हुआ है। ये इंडिया टुडे का आर्टिकल आप लोग देख सकते हैं, उसके अलावा लाइव मिंट का भी आर्टिकल आप लोग देख सकते हैं। इंडिया में see start of third wave from next month, यानी कि अगस्त में एसबीआई रिपोर्ट ने ये बताया है। उसके अलावा हिंदुस्तान टाइम्स और जितने भी बड़े बड़े न्यूज़ पेपर हैं सभी में ये चीज़ छपा हुआ है कि Third Wave अगस्त में आ सकता है, उसका पीक सितंबर में आ सकता है। नाउ द क्वेश्चन इज, 3 जुलाई को IGNOU ने ये नोटिस दे दिया कि हाँ हम एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे 3 अगस्त से। अब जब ये कोरोना वायरस का Third Wave अगस्त के मिड वीक से आएगा तो फिर उस वक्त तो एग्जाम चलते रहेंगे। अगर ये लोग ऑफलाइन एग्जाम लेने के लिए सोच रहे हैं तब तो फिर उनको बीच में ही एग्जाम को बंद करना पड़ेगा अगर Third Wave आए तो, या मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट एग्जाम देने ही नहीं जा पाएंगे, क्योंकि Third Wave अगर स्टार्ट हो गया और बहुत ज़्यादा केसेस आने लगे तो फिर तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। और उस पर से पीक है सितंबर में, और आप लोग जान लो कि IGNOU का जो एग्जाम होता है वो एक महीना तक चलता है। 3 अगस्त से स्टार्ट होगा तो 3 सितंबर तक चलेगा मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। तो उस टाइम पे एग्जाम कैसे कंडक्ट करवाया जा सकता है? नाउ अब यूनिवर्सिटी को एकदम सीरियस वे में ये सोचना होगा। देखो, इससे पहले हमने ओपन बुक एग्जाम के बारे में इतना बड़ा एक स्तर पे जो हैशटैग चलाया था, बहुत सारे स्टूडेंट ने उसमें सपोर्ट किया था, था लेकिन उसके बाद से फिर हमने कोई हैशटैग नहीं चलाया, क्योंकि IGNOU के जो ऑफिशियल है उनका रवैया देख के मुझे समझ में नहीं आया कि ये लोग कैसे मानेंगे। मतलब इतना बड़ा स्तर पे एक हैशटैग चला, सभी लोगों ने ट्वीट किया, लेकिन उनका रिस्पॉन्स क्या था? मतलब उनका रिस्पॉन्स देख के ऐसा लग रहा था कि हम तो भाई जैसे हैं वैसे रहेंगे, अब चाहे कोई खुश हो या हो खफा, हम नहीं बदलेंगे अपनी अदा। वैसी वाली बात हो गई कि वो अपना मतलब डिसीजन को चेंज करने के लिए तैयार ही नहीं है और ये मान के चल रहे हैं कि ऑफलाइन ही एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करवाया ही नहीं जा सकता, जबकि ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि बहुत सारे यूनिवर्सिटी ने या तो ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करवा लिया है या कंडक्ट करवाने के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इवन हिंदुस्तान के दूसरे सबसे बड़े ओपन यूनिवर्सिटी YCMOU की तरफ से भी ये डिसीजन ले लिया गया है कि ऑनलाइन ही एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। मई मंथ में ही उन्होंने डिसीजन ले लिया था और कल उन्होंने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। तो जब YCMOU University जब ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करवा सकती है तो फिर IGNOU क्यों नहीं करवा सकती? और अभी तो ये सॉलिड रीजन है और इस रीजन को डिनाइड करने के लिए उनके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है कि अब क्या बोलेंगे। SBI का रिसर्च रिपोर्ट ये बता रहा है कि Third Wave अगस्त में आ सकता है और उसका पीक सितंबर में आएगा, तो ऐसे में आप ऑफलाइन एग्जाम कैसे कंडक्ट करवा सकते हो? और आप लोगों ने तो ऑलरेडी डिसाइड कर लिया है कि फाइनल ईयर के एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे, तो सिर्फ फाइनल ईयर के स्टूडेंट ज़्यादा तो होंगे नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा तीन लाख स्टूडेंट होंगे, तो कम से कम तीन लाख स्टूडेंट का तो ऑनलाइन एग्जाम ले लो, ओपन बुक एग्जाम ले लो। क्योंकि देखो ये सेम सिचुएशन फिर दिसंबर में भी आने वाला है, क्योंकि अगर सितंबर में पीक आएगा तो उसके बाद से वो कम होते होते जब नॉर्मल कंडीशन तक आते आते तो दिसंबर में हो जाएगा, दिसंबर तक टाइम आ जाएगा और उस वक्त फिर दिसंबर सेशन का एग्जाम है, फिर उसको पोस्टपोन करना पड़ेगा, फिर उस वक्त डिसीजन होगा कि ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। तो फिर यूनिवर्सिटी एक अल्टरनेट ऑप्शन क्यों नहीं रख सकती? और एग्जाम्पल है YCMOU, और YCMOU के जो वाइस चांसलर है वो IGNOU में 30 साल तक काम कर चुके हैं। अगर उनका रिज्यूमे देखोगे आप लोग तो 30 साल तक वो IGNOU में रह चुके हैं, डायरेक्टर भी रह चुके हैं। जब उन्होंने ये फैसला ले लिया कि ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा YCMOU में, तो फिर IGNOU ये काम क्यों नहीं कर सकता? और जब हमें पता है कि Third Wave अगस्त के मिड से आने वाला है और पीक सितंबर में आ सकता है, तो फिर हम ये रिस्क क्यों लेंगे स्टूडेंट के लाइफ के साथ में? तो इसलिए आप सभी स्टूडेंट को फिर से एक लास्ट बार मैं एग्जॉर्ट करना चाहूंगा कि आप लोग इस हैशटैग को यूज करके ट्वीट करें, IGNOU students against offline exam, ये हैशटैग को यूज करना है। आप लोग की स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और जैसे आप लोग वीडियो देखोगे वैसे ही ट्वीट करना स्टार्ट कर देना। मैं एक कोई सर्टेन टाइम इसलिए नहीं रख रहा हूं क्योंकि देखो यूनिवर्सिटी ने ऑलरेडी एग्जाम का डेट अनाउंस कर दिया है, प्लस एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का भी लास्ट डेट 9 जुलाई तक रखा गया है। ऐसे में अगर लेट करेंगे तो कभी भी ये लोग डेट शीट रिलीज कर सकते हैं, उसके बाद से फिर कुछ किया नहीं जा सकता। ठीक है, तो एक लास्ट बार हम सब लोग मिल के ट्राई करते हैं, उसके बाद से यूनिवर्सिटी का अल्टीमेटली में जो भी डिसीजन होगा वो सबको मानना ही पड़ेगा, लेकिन हम लोग कोशिश तो कर सकते हैं। इसलिए जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने भी ग्रुप हैं, सबके पास ये शेयर कर दो ताकि ये हैशटैग को यूज़ करके ट्वीट करे और भले ट्रेंडिंग पे जाए या ना जाए लेकिन बात पहुंचना चाहिए। क्योंकि पिछले बार भी जब हैशटैग चला था कि IGNOU student want OBE exam, तो वो आप लोग को पता नहीं होगा कि हेडक्वार्टर तक भी बात पहुंचा था और बहुत सारे रीजनल डायरेक्टर के पास भी वो बात पहुंचा था कि सभी स्टूडेंट डिमांड कर रहे हैं ओपन बुक एग्जाम के लिए। हालांकि रीजनल डायरेक्टर तो ऑलरेडी आप लोग ने देखा होगा कि उन्होंने मान के ही था कि हाँ चलो ऑफलाइन एग्जाम ही कंडक्ट करवाएंगे, ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट नहीं करवा सकते। लेकिन अभी ये सॉलिड रीजन है, इस चीज़ को आप लोग यूज़ कर सकते हैं कि जो SBI का रिपोर्ट पेश हुआ है उस हिसाब से अगस्त के मिड में कोरोना वायरस का Third Wave आ सकता है, तो फिर एग्जाम कैसे कंडक्ट करवाया जाएगा और ऐसे में स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। इसलिए कम से कम सभी के लिए अगर नहीं करवा सकते तो फाइनल ईयर का अगर एग्जाम आप कंडक्ट करवा रहे हो तो उनका एग्जाम कम से कम ओपन बुक में कंडक्ट करवाया जाए और ताकि यूनिवर्सिटी के पास एक अल्टरनेट ऑप्शन रहे। ठीक है, तो आप लोग डेफिनेटली ट्वीट करना और जितने भी स्टूडेंट ऑफलाइन एग्जाम के फेवर में है उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि आप लोग कमेंट सेक्शन से दूर रहें। इस शुभ काम के लिए आपको अवार्ड भी मिलेगा, क्या अवार्ड मिलेगा वो मुझे नहीं पता, लेकिन प्लीज़ अब नेगेटिविटी मत फैलाना कि हाँ हमें ऑफलाइन एग्जाम देना है एंड ऑल। आपको देना है आप देना, लेकिन जितने स्टूडेंट अगर इस मुहिम में साथ देना चाहते हैं कि हाँ हम ऑफलाइन एग्जाम के अगेंस्ट में हैं, तो आप लोग डेफिनेटली ट्वीट करना ताकि यूनिवर्सिटी एक बार कम से कम सोचे स्टूडेंट के हित में और ऑफलाइन एग्जाम ना कंडक्ट करवा के ओपन बुक एग्जाम कंडक्ट करवाए। और जितने भी मेरे फेलो यूट्यूबर हैं उनसे भी मैं गुजारिश करूंगा कि आप लोग भी इस हैशटैग को यूज़ करके ट्वीट करें या फिर अपने व्यूअर्स को बोले या फिर कम्युनिटी पे कम से कम पोस्ट करें कि इस हैशटैग को यूज़ करके ट्वीट करने के लिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इस हैशटैग को यूज़ करके ट्वीट कर पाए और अथॉरिटी को समझ में आए कि अभी भी वो लोग ऑफलाइन एग्जाम को लेकर अगर सोच रहे हैं तो उसको भी अभी चेंज किया जा सकता है। हालांकि मैं दोबारा से हैशटैग अभी नहीं चलाने वाला था क्योंकि यूनिवर्सिटी का रवैया एकदम बिल्कुल अलग था, लेकिन फिर जब ये एसबीआई की तरफ से ये रिसर्च रिपोर्ट पेश हुआ जिसमें ये क्लियरली बोल दिया गया कि अगस्त में आ सकता है और सितंबर में पीक हो सकता है, तो फिर मुझे लगा कि नहीं, एक और बार लास्ट बार कम से कम हमें ट्राई करना चाहिए कि IGNOU Offline Exam Conduct ना करवा के कम से कम सिर्फ फाइनल ईयर का स्टूडेंट का एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा है तो उनका भी एग्जाम कम से कम ऑनलाइन ओपन बुक में कंडक्ट करवा पाए। इसलिए मैंने ये हैशटैग स्टार्ट किया। प्लीज़ इसमें आप लोग डेफिनेटली साथ देना और जब आप लोग ट्वीट कर रहे हो तो ट्वीट करने के टाइम पे जो आप लोग टैग यूज़ करते हो तो इग्नू ऑफिशियल इग्नू को तो टैग करना ही है, लेकिन इग्नू वीसी को अगर टैग नहीं करोगे तभी चलेगा क्योंकि इग्नू वीसी अभी एक्टिव नहीं रह रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा आप लोग जितने भी इन्फ्लुएंसर पीपल हैं उनको टैग कर सकते हैं ताकि ये बात पहुंचे और उनको समझ में आए कि हाँ ये चीज़ क्लियरली अभी एसबीआई के रिसर्च रिपोर्ट में बोल दिया गया और इग्नू तीन अगस्त से एग्जाम कंडक्ट करवा रहा है, तो काइंडली अभी फिर से एक बार विचार करें इग्नू की हायर अथॉरिटी और ऑफलाइन एग्जाम ना कंडक्ट करवा के ओपन बुक एग्जाम कंडक्ट करवाए। तो यही सब था इस वीडियो में, मैं आप लोग को ये सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मैं अवेलेबल हूँ, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पर भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेक श्योर आप लोग AH Helpline चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये सिर्फ एक चैनल नहीं है, ये इग्नू स्टूडेंट की सबसे लार्जेस्ट कम्युनिटी है। सो जरूर सब्सक्राइब करें और be the part of this largest community. Thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.